प्रश्न यह है कि समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को इस सदन की एक प्रवर समिति
इतिहास गढ़ने जा रहा है। CM Pushkar Singh Dhami ने सदन में ये बात कही, ucc बिल देश को राह दिखाएगा। उत्तराखंड इतिहास गढ़ने जा रहा है, संकल्प पूरा होने जा रहा है। हमने जो वादा किया था उस वादे को हम निभा रहे हैं।
नहीं कहें, नहीं की संख्या अधिक हुई, अतः प्रस्ताव अस्वीकृत हुआ। मत संख्या प्रश्न यह है कि समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक पर विचार किया जाए। जो माननीय सदस्य इसके पक्ष में हो कृपया हाँ कहें, जो माननीय सदस्य इसके विरोध में हो कृपया नहीं कहें। हाँ की संख्या अधिक है, अतः प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। खंडशः बैठिए बैठिए, कहाँ बैठिए,
ucc बिल पास हो गया उत्तराखंड विधानसभा में, ध्वनिमत से ucc बिल पास हुआ। सबसे पहले CM Pushkar Singh Dhami ने इस बिल पर चर्चा के बाद सारी बातें रखी और उसके बाद ध्वनिमत के जरिए ये बिल पास हुआ है।
तो बड़ी खबर, ucc लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्तराखंड। ध्वनिमत से उत्तराखंड के अंदर ucc बिल 2024 पास हो गया। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह dhami ने विस्तार से इस पर चर्चा की और उसके एक एक पहलू को सामने रखा। और जैसे ध्वनिमत से बिल पास हुआ, भारत माता की जय के नारे सदन में लगने लगे। एक उत्साह सदन के अंदर देखा गया।
बन गए हैं।
एक बार आपको फिर से लिए चलते हैं सदन।
मन संख्या 2, माननीय मुख्यमंत्री जी।
माननीय अध्यक्ष जी, आपकी अनुज्ञा से समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को पारित करने की मैं अनुज्ञा चाहता हूँ।
प्रश्न यह है कि समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को पारित किया जाए। जो माननीय सदस्य इसके पक्ष में हो कृपया हाँ कहें, जो माननीय सदस्य इसके विरोध में हो कृपया नहीं कहें। हाँ की संख्या अधिक है, अतः विधेयक पारित हुआ। मत संख्या 3, मत संख्या 3, माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी।
तो सुना आपने, उत्तराखंड ने इतिहास रच दिया है। देश में पहला ऐसा राज्य जहां पर ucc लागू होगा वो उत्तराखंड है। विधानसभा से ये पास हो चुका है बिल, ध्वनिमत से पास हुआ और जैसे ही पारित हुआ ucc 2024 बिल, सदन के अंदर नारेबाजी शुरू हो गई। CM Pushkar Singh Dhami ने भी हाथ जोड़कर सभी को धन्यवाद कहा। तो CM Pushkar Singh Dhami जिन्होंने इस बिल को रखा सदन के पटल पर और उसके बाद 2 दिन की चर्चा के बाद आज सारी जानकारियां मुख्यमंत्री ने रखी, विस्तार से बताया कि आखिर ये बिल क्या है, किस तरह से ये समाज में परिवर्तन ला सकता है, ऐतिहासिक परिवर्तन ला सकता है, किसी भी धर्म, लिंग, सारे बातों को समान करते हुए एक समान कानून सबके लिए होगा।
तो उत्तराखंड में ucc बिल 2024 पास हो गया है। ध्वनि मत से यह बिल पास हुआ और उसी के साथ उत्तराखंड ucc लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। देवभूमि उत्तराखंड ने इतिहास रचा, ये कहा पुष्कर सिंह dhami ने। ये बिल देश को राह दिखाएगा क्योंकि आज देश स्तर पर ucc की बात होती है। बहन बेटियों के साथ अन्याय खत्म होगा, ये अधिकार देने वाला बिल है। बहुत से प्रावधान इसमें किए गए हैं, लिव इन रिलेशन से लेकर तलाक से लेकर महिलाओं को अधिकार देने तक, जिसमें गोद लेने, पिता की संपत्ति में उत्तराधिकार को शामिल करने से लेकर इन सभी अधिकारों को पुख्ता करेगा। महिलाओं को वो ताकत देगा ताकि वो समाज में किसी भी प्रकार का शोषण महसूस ना कर पाए, कानून की आड़ में कम से कम कोई उन्हें ना दबा पाए। ucc बिल पास हो गया है उत्तराखंड से और इसी के साथ उत्तराखंड पहला राज्य बन गया है। पुष्कर सिंह dhami जो कि मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के, उन्होंने कहा ये कोई सामान्य विधेयक नहीं है। सभी नागरिकों को मौलिक अधिकारों के साथ साथ बहन बेटियों के साथ जो कई स्तरों पर अन्याय होता है कानून की आड़ में, वो सभी खत्म होगा क्योंकि महिलाओं को विशेष अधिकार दिए जा रहे हैं इस बिल के तहत। हालांकि जो उत्तराखंड में विपक्षी दल है congress, उसका ये कहते हुए विरोध कर रही है कि बिल को पढ़ने का वक्त कम मिला, चर्चा के लिए हमें नहीं पूछा गया और इसीलिए इस बिल में क्या है और क्या नहीं है इस पर फिलहाल स्पष्ट congress को नहीं है, उसने अपना स्टैंड साफ नहीं किया है। लेकिन देश की कुछ विपक्षी पार्टियों के नेता जरूर ucc का विरोध कर रहे हैं, इसको एक कौम के खिलाफ बता रहे हैं, संविधान के खिलाफ बता रहे हैं। लेकिन इस सब के बीच इसका मसौदा जो विधानसभा में रखा गया उस पर चर्चा हुई और ध्वनिमत से यह बिल पास हो गया।
तो देवभूमि ने इतिहास रच दिया। सबसे ज्यादा जो फोकस है वो है बहन बेटियों के अधिकारों को बरकरार रखने का। सभी नागरिकों के मौलिक अधिकार भी बरकरार रखे गए हैं, मौलिक अधिकारों से कोई छेड़खानी नहीं की गई है। और साथ ही CM Pushkar Singh dhami ने इस पर अपनी बात रखते हुए कई सवाल भी उठाए। उन्होंने कहा कि पहले समान अधिकार क्यों नहीं दिया गया, ये एक बड़ा सवाल है। जातियों को बांटकर अब तक क्यों रखा गया, ये बड़ा सवाल है। उनका दावा है कि ucc में इस तरह के प्रावधान किए गए हैं कि धर्म, पंथ, संप्रदाय से अलग ucc सभी को समान अधिकार देता है। संतान की भी बात कही गई है कि संतान वैध हो अवैध हो, सबको बराबर का अधिकार होगा। दीपांकर हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दीपांकर, ucc बिल पास हो गया सदन के अंदर, अब आगे क्या?
मंत्री ने तकरीबन 55 मिनट से और 1 घंटे का यहाँ पर संबोधन दिया और साफ उन्होंने समझाया कि किस तरह क्यों ucc जरूरी है और क्यों इसे लाया जा रहा है। और अब ucc पास हो चुका है, जिसका इंतजार 12 फरवरी 2022 के बाद से था और आज 7 फरवरी 2024 यानी 2 साल के भीतर भीतर ये यूनिफॉर्म सिविल कोड अब उत्तराखंड में लागू हो जाएगा। अभी क्योंकि विधानसभा से अप्रूवल एक बड़ा अप्रूवल था और विधानसभा से पास हुआ है, खासतौर पर विशेष सत्र बुलाया गया था और मुख्यमंत्री ने अपने भाषण में जिस तरह की बातें बताई, चाहे महिलाओं को सशक्तिकरण की बात हो, चाहे भेदभाव को खत्म करने की बात हो, सभी धर्म समुदायों के लिए एक कानून की बात हो, तो ये पूरी व्यवस्था जिसका इंतजार था, 20 महीने तक इसमें वक्त लगा, कमेटी बनाई गई, सब कमेटियां बनी, पूरा इसका प्रारूप तैयार किया गया और आज विधानसभा ने इसे पास किया है। और एक बड़ा काम यहाँ पर उत्तराखंड की तरफ से जो जिसे ऐतिहासिक बता रहे हैं मुख्यमंत्री खुद, और भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस में अब से कुछ देर के बाद एक सम्मान समारोह का कार्यक्रम भी होने जा रहा है, जहां सभी विधायक मौजूद रहेंगे, मुख्यमंत्री वहां पर पहुंचेंगे। तो bjp का जो राष्ट्रीय एजेंडे में जो 3 मुख्य बिंदु थे, धारा 370 को हटाना, राम मंदिर बनाना और यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करना।
बिल्कुल दीपांकर, जो वादा किया गया था उस वादे को निभाया।
जी
CM Pushkar Singh Dhami ने भी यही बात कही कि हमने तो मैनिफेस्टो में भी रखा था ucc बिल और लेकर आ गए, पास भी करा लिया। आज सदन के अंदर congress विधायकों की अगर बात की जाए तो क्या सबकी मौजूदगी थी? क्या congress विधायकों की ओर से अब कोई रिएक्शन आया है पास होने के बाद?
मेनका, जो congress विधायकों से हमने बात की, congress विधायकों का रिएक्शन ये है, भुवन कापड़ी जो उपनेता विपक्ष है, उनका कहना है कि कट कॉपी पेस्ट है, जो भी व्यवस्थाएं इस यूनिफॉर्म सिविल कोड के ड्राफ्ट में अब की गई हैं वो संविधान में पहले से मौजूद है, उसमें कुछ भी नई बात वहां से निकल कर नहीं आई है। इसी तरह congress नेता प्रीतम सिंह का कहना है कि लिव इन रिलेशनशिप को आप जिस तरीके से मान्यता देने की कोशिश कर रहे हैं उत्तराखंड में, इसमें फिर शादी की जरूरत क्या थी, यानी शादी और लिव इन रिलेशनशिप में क्या फर्क रह जाएगा। तो इस तरह की डिबेट्स congress की तरफ से रही। लेकिन हमने अभी जब देखा कि मुख्यमंत्री के संबोधन के बाद जब पारित किया गया तो हाँ और ना में तो ना की कुछ आवाजें वहां पर नहीं थी और congress ने खुल के इसके विरोध करने की सूरत में congress नहीं थी। congress ने सिर्फ ये कहना था कि ड्राफ्ट हमें पहले सौंपा जाता, हम उसे पढ़ते और फिर हम उस पर कुछ कहने की स्थिति में थे। लेकिन अब जबकि पास हो चुका है तो साफ है कि bjp ने जो लीड लेनी थी वो लीड bjp यहां पर ले चुकी है।
जी, और ये तस्वीरें भी आ रही हैं जहां पर महिलाएं जश्न मनाती हुई नजर आ रही हैं। bjp कार्यकर्ता ये सभी जो जश्न मनाते दिख रहे हैं।